आज मैं आपको घर में कैसे बुंदिया बनाई जाती है उसका रेसीपी बताने जा रही हूँ जो ये बेशन है मैं पहले से से चाल चुकी हूँ इसलिए कि इसमें गाठ ना पड़े ये एक कटोरी से कम उसके बाद थोड़ा सा बेकिंग सोडा आए रही पानी जो आपको गितना आप बेशन दे रहे है उसका तीन चौथाई आपको इसमें पानी लगेगी आपको इसी का पानी से ही आपको ये करना है अगर जादा पानी हो जाएगा तो बुंदिया अच्छी नहीं अगर कम होगी तो अच्छी नहीं इसका बेटर आप बहुत ध्यान से आपको करनी होगे, ये आपको 10 मिनट कम से कम अच्छी तरह फेटनी है, आप फेटने से ही बुनिया फूलती भी है, ये आपका देखिये कैसा होना चाहिए, ये गिरने के बाद एक जगा थोड़ा सा रुप के फिर फैल रहा है, इसका के लिए छोड़ दूलगी, और इसका जो आगे प्रोसेस है, जैसे की चासनी तयार करना, जो एक कप पानी चासनी के लिए, और एक कप से थोड़ा सा कम चीनी, अब इसे में चासनी के लिए तयार चर रहे है, ये आपका चासनी तयार हो चुकी है, ये आपको कैसे पता चलेगा है, आप ऐसे लेकर एक तार से भी कम होना चाहिए, बुंदिया के लिए चासनी, अब मैं इसे उतार रहे हूँ, अब इस कडाही में मैं डालदा स्याच बनाओगी, डालदा डाल रहे हैं, यह आपका वेटर परफेक्ट हो चुकी है, आप इसे में बुंदिया कलने जा रहे हूँ, अब मैं इससे बनाऊँगी, जो परते घर में ही पाया जाती है, यह आपको यह अपका बुंदिया, अब मैं अबिया जाती है जाती है यह आपका देखिए, बुन्दिया परफेक्ट हो रही है, अब देखिए यह, पांच मिनट फ्राइ करने कबाद यह पुर्कुरा पन आ गया इसमें, आप नई से निकाल के चासनी में डालूंगे, यह आपका बुन्दिया घर में तयार है, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक आसा तो रही जरूर कीजिएगा,